हेलो एवरीवन, मैं एस बी सिंह आपका अपने ऑनलाइन इकोनॉमिक्स क्लास में स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ बारंबारता आरेख फ्रीक्वेंसी डायग्राम क्या होता है। इसके पहले हमने आंकड़ों के आरेखी प्रस्तुतिकरण की विधियाँ बताई, जिसमें दंड आरेख और वृत्त आरेख के संबंध में बताया। जिन लोगों ने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा हो वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट में जा कर के मेरे उन वीडियो को देख सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि बारंबारता आरेख अर्थात फ्रीक्वेंसी डायग्राम क्या होता है। बारंबारता आरेख सामूहिक समूहीकृत बारंबारता वितरण के रूप में प्रस्तुत आंकड़ों को सामान्यतः बारंबारता आरेखों के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। अब इसमें महत्वपूर्ण रूप से बारंबारता आरेख जो होता है वह आयत चित्र, बारंबारता बहुभुज, बारंबारता वक्र, ओजाई वक्र आदि होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं आयत चित्र क्या होता है। आयत चित्र अर्थात हिस्टोग्राम। आयत चित्र एक द्विविम आरेख है। यह आयतों का एक ऐसा समुच्चय है जिसमें वर्ग सीमाओं के अंतराल यक्स अक्ष पर आधार का कार्य करते हैं तथा जिनके क्षेत्रफल वर्ग बारंबारता के अनुपात में होते हैं। यदि वर्ग अंतराल का विस्तार एक समान हो, जैसा कि सामान्यतः होता है, तो आयतों का क्षेत्रफल उनकी बारंबारताओं के अनुपात में होता है। और अगर उनके वर्ग अंतराल एक समान न हो तो फिर ऐसी स्थिति में हमें बारंबारता का समायोजन करना पड़ता है, इसकी ऊंचाई का समायोजन करना पड़ता है। इसको हम इस चित्र के माध्यम से आसानी से समझ सकते हैं। इस चित्र में आपको आयत चित्र दिखाया गया है, जिसमें आप देख रहे हैं कि एक्स अक्ष पे वर्ग अंतराल को लिया गया है और वाई अक्ष पे मजदूरों की संख्या अर्थात उनकी बारंबारता को लिया गया है। जैसे चौवालीस दशमलव पाँच से उनचास दशमलव पाँच रुपये वेतन पाने वाले, दैनिक मजदूरी पाने वाले ये दो मजदूर हैं। इसी तरह अन्य बारंबार अन्य वर्ग अंतरालों के लिए उनकी बारंबारता के आधार पर उनकी ऊंचाई तय की गई है। यहाँ पर ये देख रहे हैं कि वर्ग अंतराल एक समान है। अगर वर्ग अंतराल एक समान न हो तो फिर बारंबारता का समायोजन करके उनकी ऊंचाई निर्धारित की जाती है, क्योंकि आयत चित्र में आयत का क्षेत्रफल ही आंकड़ों के मान को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि निम्न सीमा से शुरू किया जाता है आयत चित्र को बनाना और उसकी ऊंचाई के आधार पर फिर उसकी उच्च सीमा तक ले जाते हैं। पहले वर्ग की जो उच्च सीमा हो जाती होती है वह अगले वर्ग की निम्न सीमा होती है, उसके आधार पर उसकी अगली अगला आयत बनाया जाता है। यहाँ ये ध्यान देंगे कि जो आयत चित्र की ऊंचाई है, हमने कहा कि जब वर्ग अंतराल एक समान न हो तो ऐसी स्थिति में इसके क्षेत्रफल का, इसके बारंबारता का फिर समायोजन किया जाता है और इनके क्षेत्रफलों की तुलना की जाती है कि कौन सा आंकड़ा बड़ा है, कौन सा आंकड़ा छोटा है। अर्थात इसमें ऊंचाई के साथ साथ इसके क्षेत्रफल का भी महत्व होता है। आयत चित्र के माध्यम से आंकड़ों का बहुलक भी ज्ञात किया जा सकता है। जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये बहुलक आंकड़े को ये दर्शा रहा है। पहले हम क्या करेंगे, जो सबसे ऊंचा दंड या अधिक क्षेत्रफल वाला जो आरेख आयत रहेगा उसके ऊपर से हम शुरू करेंगे और उसके अगले के निम्न सीमा से मिला देंगे। यहाँ पर देख रहे हैं निम्न सीमा से मिला दे रहे हैं, फिर दूसरे छोर से बाएं वाले के उच्च सीमा को मिला देंगे और मध्य बिंदु से होती हुई एक रेखा खींचेंगे ऊर्ध्वाधर। तो जो ऊर्ध्वाधर लाइन होगी उस पर जो मान आएगा वह मान क्या कहलाएगा, उसका बहुलक कहलाएगा। अब हम देखते हैं कि बारंबारता बहुभुज या आवृत्ति बहुभुज क्या होता है। बारंबारता बहुभुज सीधी रेखाओं से घिरा हुआ एक समतल है जिसमें सामान्यतः चार या अधिक रेखाएं होती हैं। बारंबारता बहुभुज आयत चित्र का विकल्प होता है जो आयत चित्र से ही व्युत्पन्न होता है। बारंबारता बहुभुज को वक्र के आकार के अध्ययन के लिए किसी आयत चित्र के ऊपर लगाया जा सकता है। इसको भी हम चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं कि बारंबारता बहुभुज क्या होता है। ये आप देख रहे हैं आयत चित्र है। आयत चित्र के मध्य बिंदु से आयत चित्र के मध्य बिंदुओं को एक सीधी रेखा द्वारा मिला दिया जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सीधी रेखा द्वारा इन मध्य बिंदुओं को क्या किया गया है, मिला दिया गया है। ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, इस तरह मध्य बिंदुओं को एक सीधी रेखा द्वारा क्या किया गया है, मिलाया गया है। अब मिलाने के बाद आप देख रहे हैं कि दोनों सिरे जो हैं इसके वह एक्स अक्ष को स्पर्श नहीं करेंगे। एक एक सिरा जो है इधर ऊपर रह जाएगा और एक सिरा इधर ऊपर रह जाएगा। तो ऐसी स्थिति में इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना कठिन हो जाएगा। तो इसको, इस समस्या को दूर करने के लिए इसको मध्य बिंदु को पहले वाले के मध्य बिंदु को शून्य से मिला दिया जाता है और अंतिम वाले छोर को अंतिम वाले वर्ग अंतराल के उच्च बिंदु से मिला दिया जाता है। ये आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पे उच्च सीमा से मिला दिया गया है और इसको शून्य से मिला दिया गया है। अब हम देखेंगे कि बारंबारता वक्र क्या होता है। बारंबारता वक्र के बारे में भी देख लेते हैं। बारंबारता वक्र फ्रीक्वेंसी कर्व। बारंबारता वक्र को बारंबारता बहुभुज के बिंदुओं से निकटतम गुजरते हुए मुक्त हस्त से वक्र बना करके आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। यह आवश्यक नहीं है कि यह बारंबारता बहुभुज के सभी बिंदुओं से होकर गुजरे, परंतु यह उन बिंदुओं से निकटतम होकर गुजरता है। इसको ऐसे देख सकते हैं। यहाँ पर हम एक उदाहरण के रूप में ये यहाँ पर आपने ये बारंबारता बहुभुज बनाया है और जब इसको बारंबारता वक्र बनाना होगा तो इसको मुक्त हस्त से बनाएंगे। मुक्त हस्त से अर्थात इसमें कोई सभी मध्य बिंदुओं को मिलाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि इसके नज़दीक से गुजरती हुई एक रेखा के द्वारा मुक्त हस्त से इस तरह बनाएंगे। अब इसको हम आपकी बुक में जो चित्र दिया गया है उसके द्वारा भी देख सकते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं कि ये बनाया गया है आपका बारंबारता बहुभुज ऊपर खींचा गया है और इसके नीचे मुक्त हस्त से ये आपका बारंबारता वक्र बनाया गया है। अब हम देखते हैं कि ओजाइव वक्र या तोरण वक्र क्या होता है। ओजाइव या तोरण वक्र जो होता है इसे संचयी बारंबारता वक्र के नाम से जाना जाता है। तो संचयी बार बारंबारताएं आप जानते होंगे कि दो प्रकार की होती हैं। वो दो प्रकार कौन-कौन से हैं? से कम संचयी आवृत्ति और से अधिक संचयी आवृत्ति। तो दोनों के ही आधार पे हम दोनों के आधार पे हम जो है सामूहिक बारंबारता वितरण आंकड़ों के लिए दो प्रकार के तोरण भी होते हैं। यहाँ बारंबारता बहुभुज की बात भांति साधारण बारंबारताओं के स्थान पर बारंबारता वितरण की वर्ग सीमाओं के सामने संचयी बारंबारताओं को वाई अक्ष पर आलेखित किया जाता है। तो सबसे पहले हम जो है ये देख लेते हैं कि संचयी आवृत्ति कैसे बनती है।
यहाँ पर आप देख रहे हैं से अधिक और से कम बनाया गया है। यहाँ पर पहले जीरो से बीस है तो बीस से कम कितने बच्चे हैं? छः बच्चे हैं। अब चालीस से कम कितने हैं? ये दोनों मिला करके होंगे चालीस से कम, तो यहाँ पे सिक्स और फाइव को प्लस कर दिया गया है। आप देख सकते हैं सिक्स और फाइव प्लस किया गया तो कितना हो गया? अलेवन हो गया। अब अगर ये देखना हो कि साठ से कितने कम है तो साठ से कम ये तीनों हो जाएंगे, तो छः पाँच ग्यारह और तैंतीस को प्लस करेंगे तो फोर चौ चौवालीस हो जाएगा। और अगर अस्सी से करना हो तो चौदह प्लस कर देंगे, और सौ से कम करना होगा तो ये सारे जो सारी जो संख्या है ये सब जो है सौ से कम है, तो इनको सबको प्लस कर देंगे तो इस तरह आपको चौंसठ प्राप्त हो गया। और अगर से अधिक बनाना है तो ठीक इसके विपरीत चलना होगा, नीचे से शुरू करेंगे। इसको भी आप देख सकते हैं कि जैसे अस्सी से अधिक, यहाँ वहाँ पर उच्च सीमा वर्ग अंतराल की उच्च सीमा से कम हम बोल रहे थे, यहाँ पर निम्न सीमा से अधिक बोलेंगे। तो अस्सी से अधिक कितने हैं? छः हैं, तो अस्सी से अधिक छः हैं तो यहाँ पे छः हो गया। अब साठ से अधिक कितने हैं? ये दोनों हो जाएंगे, जो साठ से सौ के बीच में है ये कितने हैं? चौदह और छः, तो ये बीस हो गया। अर्थात नीचे से इसको प्लस करते चले जाएंगे और उनके वर्ग अंतराल के सामने रखते जाएंगे तो ये से अधिक संचयी आवृत्ति हो जाएगी। और इनको जब हम ग्राफ पेपर पर प्रदर्शित करते हैं तो ये आपकी से कम संचयी आवृत्ति नीचे से आती है, मूल बिंदु से शुरू होती है, क्योंकि ये निम्न सीमा से शुरू हुई थी तो ये जीरो से शुरू हुई है। और अगर से अधिक वाला बनाएंगे तो हमें वह इस तरह उच्च बिंदु के जो उच्च वर्ग अंतराल होगा उसके मध्य बिंदु से प्राप्त होगा और ये इस तरह आपका मिल गया। अब इन दोनों को अगर एक में मिलाएंगे तो आपको इस तरह ये मिल जाएंगे। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात होगी, जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, काटेंगे, उससे संबंधित जो आपका मान होगा, ये देखिए ये क्या है आपकी मध्य माध्यिका होगी। क्या कहलाएगी? माध्यिका। जैसे पचास और साठ के मध्य में आया है तो इसकी माध्यिका जो है वह पचपन हो जाएगी। तो इस तरह आपने देखा कि आयत चित्र क्या होता है, बारंबारता बहुभुज क्या होता है, बारंबारता वक्र क्या होता है और ओजाइव कर्व क्या होता है। तो आज के वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।